अब गुड बर्निक आल अफ यू चले जल्दी से क्लास को सेर कर दीजे फिर क्वेशन ये त्यमकल ट customer के लिए जली सेर की जिए फिर एक motivation line लेते हैं छूले आसमान जमी की तलास न कर जीले जिन्दगी खुसी की तलास न कर तक्दिर बदल जाएगी खुद ही मेरे दोस्त मुस्कुराना सिख ले वजा की तलास न कर मुस्कुराना सिख ले वजा की तलास न कर तो इसी साथ आज से क्लास श्टार्ट करेंगे तो तक्दिर बदल जाएगी थीक है उसके लिए पहले आपको मेंस आंसर राइटिंग करना पड़ेगा क्योंकि मेंस आंसर राइटिंग भी तक्दिर बदलने का एक इस टेप है क्योंकि जब तक आपका सेलेक्शन नहीं होगा आपका तक्दिर कैसे बदले आपका मेंस उद्दे सेलेक्शन लेना है तो मेंस आंसर राइटिंग इस्टार्ट कर दीजिए चले तो सेयर कर दीजिए क्लास मुस्कुराते हुए एक बार वाटसप में सभी फिर आप सब लोग का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आज मेंस आंसर राइटिंग का उन्तीस्वा दीन है ठीक है अब महुत लोग का मेसेज आया था सर मेगा टेस्ट कर क्या हुआ तो सर रदेग जो मेगा टेस्ट हुआ था उसका ना आपको अभी रिव्यू मिला है ना तो क्यों नहीं मिला है तो आप सभी जानते हैं कि कल यूपीएसी लोग सिवायो संग लोग सिवायो यूपीएसी का प्रिलीम्स का एक्जाम था तो उसमें हम लोग बीजी थे जिसके कराना आपको रिजल्ट रिव्यू और माडार अंसर प्रोवाइट नहीं किया गया है त इसके भी मॉडल अंसर साथ ही साथ मेगार्टेस्ट के मॉडल नहीं सब्सक्राइब नवाचिये साथ ही आपके रिजल्ट बताया जाएंगे और आज आपको लिभी भी मिल जाएगा ठीक है तो निशित रहीए और रात को 9 बजे सभी लाइब आईएगा कोसिस कीजिए तादकि हम लोग और बैतर से बैतर आप लोग कि ये अच्छा कर सकी मोटिवेशन हमको भी मिले मोटिवेट हो तो जयर ज़र संकरे मिलाइव आने को सीज करिएगा क्लास को सेवद करीज़िए फिर आज ये धा को सिर्म सेव नोट करते है साथ मैं आपको आज बंपर दमाका गवारें भी बताऊंगा ठीक है आज हम लोग लिए पेपर 3 छत्तिक एतिहास जनरली टॉपिक तो बहुत सारे हो गए हैं तो लेकिन कुछ और महत्मूर कोश्चन बच्चे हुए हैं जिनको आज कराया जा रहा है ठीक है इंगलेश मिन्वाले नोट करिएगा एस्प्लेन दा इंपेक्ट आफ नेशनल मुवमेंट इन चत्तिजगड दूसरा कोशन नोट कर लिजिएगा आज कर राश्टी आंदोलन में चत्तिजगड के इस्थानी संस्थाओं का योगदान बताईए राश्टी आंदोलन में चत्तिजगड के इस्थानी संस्थाओं का योगदान बताईए यह आज का मारा दूसरा कोशन हुआ इंगलेश मिन्वाले नोट करिएगा यह आज का दूसरा कोशन हुआ इंगलेश मिन्वाले ध्यान दीजिएगा अगर आपको आपको जो दिया जा रहा है वो टांसलेशन रहता है तो आपको लगता है कि इस वर्ड के बदले यह वाला वर्ड अच्छा रहेगा तो आप उसको डाल लीजिएगा ठीक है चाहिए वो आंसर में हो या आपके कोशन में हो क्योंकि आप वर्ड का जितना अच्छा किसी भी सब्द का जितना अच्छा वर्ड लेंगी वो एक्जामिनर के उपर अच्छा प्रभाव डालेगा तो आप जानते हैं आपके दिमाग में आता है कि इस वर्ड के लिए ये वाला वर्ड अच्छा है तो आप एट कर लिजीगा ठीक है अब रही बंपर धमाका वाली की बात तो उसको भी थोड़ा बता देता हूँ कि कल बारा बजी आपके लिए एक बंपर धमाका लेकर आ रहे हैं कुछ नया है आपके लिए जो मेंस आंसर राइटिंग बैच वाले हैं उनके लिए तो है ही है साथ याद प्रिलिम्स वालों के लिए है क्योंकि प्रिलिम्स के साथ सत मेंस आंसर राइटिंग करना भी जोर रही है मेंस की क्लास भी करना जोर रही है और mains के notes बनाना भी जोर रही है ठीक है आपको class में बता दिया गया था कि mains के notes कैसे बनाना है ठीक है उसकी भी class हुई थी तो prelims वाले साथी साथ mains का तयारी कलते रहिए तो कल सभी prelims वाले और mains वाले दोनों 12 बजे live आईएगा आप सब लोग के लिए bumper दमाका रखा गया है तो कम से कम 100 लोग live आईएगा तभी वो bumper दमाका open होगा तो सबसे पहले ज़्यादा ज़्यादा आप लोग आज की class को share कर दीजे अपने whatsapp status में और नीचे लिख दीजे कल 12 बजे bumper दमाका लेकर आ रहे है सब ही live आईए तीक है क्या एक bumper दमाका कलपता चलेगा तो जड़ जड़ संक्या में live आईएगा तीक है चलिए आज का तीसरा question note कीजिए राष्टी आंडोलन में 36 गड़ के समचा पत्रों की भूमिका को समझाईए एस्प्लेंड रोल आफ 36 गड़ न्यूस्पेपर इन ड़नेशनल मुवेंट एस्प्लेंड रोल आफ 36 गड़ न्यूस्पेपर इन ड़नेशनल मुवेंट ठीक है यह हमारा तीसा question हुआ आगे बलते हैं आज का चौथा question की ओर चौथा question नोट करेंगे Hindi मीडियम वाले Congress के सूरत अरिवेशन 1906 का 36 गड़ में क्या प्रभाव पड़ा Congress के सूरत अरिवेशन 1906 का 36 गड़ में क्या प्रभाव पड़ा English विडाले नोट करिएगा What was the impact of the सूरत सेशन of Congress in 36 गड़ What was the impact of the सूरत सेशन of Congress in 36 गड़ English विडाले नोट कर लिएगा यह चौथा question हुआ जो नए हैं आज चैनल को देख रहे हैं उनको बताना चाहूँगा कि सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे फिर बगल में बेल आइकन है वहां से बेल आइकन प्रेस कर दीजे ताकि कोई भी class अप्लोड हो live class हो या कोई भी बंपर धमाका लेकर आएं तो आपको notification पहले से प्राप्त हो जाएं ताकि आप live आ सकी और वो जो आपके लिए किया जा रहा है उसका benefit फाइदा उठा सकी ठीक है और आगे बाद जो अभी तक mains answer writing करना start नहीं किये है वो mains answer writing में registration करवा लीजे ठीक है क्योंकि prelims के means answer writing करना बहुत जो रही है क्योंकि prelims निकाल के भी आप क्या करेंगे अगर mains के practice नहीं है तो बीना practice के बीना answer writing के बीना notes के आप success नहीं हो पाएंगे यह आपको भी पता है तो mains answer writing करना इस्टार्ट कर लीजे registration सुल्क रखने को देश यही है ताकि केवल serious person ही इसमें भाग ले ताकि हम उनका जो समय देते हैं उनके review देने में मड़ा answer बनाने में केवल उनहीं लोग को मिल सके जो serious है इसलिए एकदम noon term charges रखा है 99 पर वन टाइम है ठीक है mains answer writing registration के लिए कोई भी mains answer writing तेश सीरीज का सुल्क नहीं लिया जा रहा है यह केवल एक registration एक बाल लिया जा रहा है ताकि आपका अच्छे सचे review दिया जा सके आपके कम्यों को आपके सामने रखा जा सके तो सभी लोग registration करवा लीजिए जो नय है या जो prelims बैच वाले है ताकि आपके कम्यों अभी से पता चल सके और अभी से आप सुधार करते जाए ताकि जो आगे वाने prelims के बाद मेंस exam होगा 2021 का उसमें आपका selection हो जाए ठीक है पाच्वा कोशन नोट कर लीजिए पहले राष्टी आंडोलन में 36 गड़ के विविन चेत्रों में किसने किसने नेतितों किया था आज या पाच्वा कोशन है राष्टी आंडोलन में 36 गड़ के विविन चेत्रों में किसने किसने नेतितों किया था कि इंग्लिज में आले नोट करिएगा हुलेट दा नेशनल मुवेंट इन डिफरेंट एरिया आप 36 गड़ यह आज के पांचवा कोश्चन हो गया ठीक है और मैं यह बोर रहत है कि जो प्रेलिम्स वाले हैं वो प्रेलिम्स का टेस्ट भी दीजिए और जो मेंस वाले हैं वो भी प्रेलिम्स के टेस्ट दीजिए बाकी जगह आपको मोटा मोटा फीस लेकर प्रेलिम्स के टेस्ट कराया जा रहे हैं हमारे द्वारा पुड़तर करी भी है तो जिनोंने अभी तक बारा बजी वाली कल की तेस्ट नहीं दिया था हो जाकर दे दीजिए क्योंकि मेर आंसर राइट इस साथ सा प्लेनाग मुख बहुँत जोर्य हैं क्योंकि प्रिलिम्स निकालोगे तभी तो में इंसान सा राइटिंग लिख पाऊगे तो जब निसूल का मिर रहा है आप तो उसका बेनिफेट उठाइए और जाहिए चैनल में और 12 वजे कल हुआ उसको क्लास को अटेंड कीजिए सांधी साथ आपको बताना चाहूंगा कल के बंपर धमाका 12 वजे लेके आ रहे हैं तो सभी लाइव रहिएगा ज़रा ज़रा सेयर कर दीजिएगा ताकि ज़रा ज़रा लोग कल लाइव आ सकें ताकि बंपर धमाका की कलास हो सकें ठीक है तो सेयर कर दीजिए और बंपर धमाक के लिए 12 बज़े कल यास से आ जाईएगा और एक सूच रहा है जो 12 बज़े आधुनी कितिहास की क्लास होती थी वो पिछले अपते कंप्रेट हो चुका है तो आपको 2-3 दिन से बोला गया था कि आप बताईए कि 12 बज़े क्लास में कौन सी क्लास से स्टाट की जाए तो बता और साम को 5 बज़े जो CGG योगराफी की क्लास चर रही है उसको अटेंड कीजिए बहुत जोरी है वो क्लास आपको साथे साथ आपको नोट्स भी प्रोवाइट किये जा रहे हैं क्लास में ही और जो आपके बैच में नोट्स डाला रगाया है सूल के साथ तो उसका बता को उद्दे से हमारा सिल्फ यही है कि आपके लिए और बैतर कर सके क्योंकि हम नोट्स आपको फ्री में प्रोवाइट करी रहे हैं प्रत्तिक क्लास में आपको हें रिटर नोट्स के साथ क्लास हो रही है आप क्लास देखते हुए वीडियो का पाउस करके लाइप क्लास के बात नोट्स बना सकते हैं तो आपको ये लेना नहीं पड़ेगा लेकिन जो नहीं बना पाते हैं उनके लिए ये सुविधा उपलब्द कराई गई है वो भी आपके कहने पर और हम PDF फ्री में भी डाल देते हैं बट हम चाते हैं कि हमारा जो महनत है हो केवाल उन्हीं लोग को मिले जो सीरियास है और सीरियास रहेंगे तभी आप जो मिनमाम चाजे 30 उपया 50 उपय ये पेट करके आप लेंगी अगर आप पेट करके लेंगे तो आप उसकी वैल्यू भी समझेंगे और उसको अच्छे से नोट्स बनाएंगी और पढ़ेंगे इसलिए वो सभी उद्देश आपके लिए हैं तो कल इंवार्मेंट का भी डाला गया था और भी बाकी क्लास का नोट्स डाला गया है तो जिनको भी लेना होगा इसमें इसका के ले लीजिए ठीक है आ और रात को नव बजे आज याज से लाइव आईएगा आज आपको जो मेगा टेस्ट हुए है उसको माडल आंसर और रिजल्ट रखर टॉप 10 प्रोवाइट किये जाएंगे ठीक है तो नव बजे जादर जादर संक्या में लाइव आईएगा ताकि हमको भी मोटिवेशन मि आज ही मिल जाएगा और हेल्प लाइन नमबर नोट के लिजिए क्या 758386446761941488 किसी प्रका के समस्या होता है तो आप डायक्ट अभी काल कर सकते हैं या वाट्सप में मेसेज करके पूर्च सकते हैं ठीक है तो चले फिर मिलते हैं सामको उससे पहले बारा बजे फिर साम में भी आपको वेनिफिट है ताकि जारा जारा कॉंपेटीशन का पतार कर सके और आपको में सांसर राइटिंग में कॉंपेटीशन और बढ़े हैं ठीक है तो चले फिर मिलते हैं सामको तब तक के लिए नमस्कार क्लास को सेयर कर दीजिए धन्यवा झाल